Hello dear student, welcome to my channel. Dear student, इस वीडियो में हम लोग हिंदी के एनुअल प्रश्न पत्र को देखते हैं। उस प्रश्न पत्र में किस टाइप के क्वेश्चन पूछे गए हैं तो हम लोग देखेंगे, ठीक है। यह जो प्रश्न पत्र है वो KVS का है, ठीक है। जो भी केंद्रीय विद्यालय में पढ़ रहे हैं और जिनका अभी तक एग्ज़ाम नहीं है, इस पेपर के थ्रू अपने पैटर्न को देख सकते हैं कि उनके एग्ज़ाम में किस तरह क्वेश्चन आ सकते हैं। चाहे आने वाले जो भी स्टूडेंट है, अगले साल जो भी एग्ज़ाम देने वाले हैं, तो वो इस पैटर्न से भी तैयारी कर सकते हैं कि फाइनल एग्ज़ाम में किस तरह क्वेश्चन पूछे जाएंगे। देखिए, यहाँ पे टोटल 40 अंक का प्रश्न पूछे गए हैं और डेढ़ घंटा दिया हुआ है, ठीक है। यहाँ पे लिखा हुआ है कि सुलेख और वर्तनी की शुद्धता के विशेष ध्यान रखें। प्रश्न पत्र में 5 खंड 11 प्रश्न हैं। सभी प्रश्नों का उत्तर क्रमानुसार ही दे, क्रम के अनुसार से दे, सीरियल वाइज में देना है और सभी प्रश्न अनिवार्य हैं, विकल्पों का ध्यान रखें, ठीक है। चलिए खंड क में देखिए बच्चों क्या दिया, खंड क में पाठ बोधन से एक गुने दस, दस अंक का दिया हुआ है। वो कैसे, देखिए इस अपठित गद्यांश को पढ़ना है। अपठित गद्यांश के आधार पर निम्नलिखित प्रश्नों का संक्षेप में उत्तर दीजिए। तो पढ़िएगा कि मानव जाति को अन्य जीवधारियों से अलग करके महत्व प्रदान करने वाला जो एकमात्र गुरु है वह है उसकी विचार शक्ति, ठीक है। मनुष्य के पास बुद्धि है, विवेक है, तर्क शक्ति है, अर्थात तो उसके पास विचारों की अमूल्य पूंजी है। अपने सुविचारों के नींव पर ही आज मानव जो कि अपनी श्रेष्ठता की स्थापना किया जाए। आपको पता है कि जीवों में सबसे ज़्यादा ज्ञानी कौन है? मानव होता है। तो वो अपने क्या होता है, विचार शक्ति के कारण, ठीक है, सुविचार के कारण, और मानव सभ्यता का विशाल महल खड़ा किया है। यही कारण है कि विचार विचारशील मनुष्य के पास जब सुविचारों का अभाव रहता है तो वह एक शून्य मानस कुविचारों ग्रसित होकर एक शैतान बन जाता है, ठीक है। मानवीय बुद्धि जब सद्भाव से प्रेरित होकर कल्याणकारी योजनाएं प्रवृत्त करती है तो उसकी सदस्यता का कोई अंत नहीं होता, किंतु जब वह कुविचार अपना घर बना लेता है तो उसकी पाशविक प्रवृत्तियां उस पर हावी होती है और हिंसा और पापाचार का दानवी साम्राज्य इस बात का द्योतक है कि मानव का विचार शक्ति जो उसे पशु बनने से रोकती है के साथ देती है। इस गद्यांश को पढ़ के अब उत्तर देना है तुमको। पहला क्या है कि मानव जाति को महत्व में, मानव जाति को महत्व देने में किसका योगदान है? तो देखो मैंने पढ़ा, अभी पढ़ा आप लोगों ने कि किसका योगदान है, वह योगदान है आपका, यहाँ से देख सकते हैं विवेक और विचारों का, विवेक और विचारों का, ठीक है। यहाँ से लिखा हुआ देख पढ़ सकते हैं कि मानव शक्ति यहाँ पे विचारशील मनुष्य के पास विचारों का अभाव है, यहाँ पर मानव जाति को अन्य जाति अलग करने का सबसे बड़ा है उसकी विचार शक्ति, ठीक है। मानव के पास बुद्धि है, विवेक है, तो इसके अनुसार से आप इसको उत्तर दे सकते हैं। तो पहला का हो गया विवेक और विचारों का। दूसरा क्वेश्चन है कि विचारों की पूंजी में शामिल नहीं है, विचारों के पूंजी में शामिल नहीं है उत्साह, तर्क, विवेक, बुद्धि। देखिए यहाँ पर देख सकते हैं विचारों की पूंजी में लिखा हुआ है मनुष्य के पास बुद्धि, विवेक, तर्क शक्ति है, तर्क बुद्धि है, विवेक है, तर्क शक्ति है। तो देखिए यहाँ पर है बुद्धि हो गया, विवेक हो गया, तर्क, उत्साह। देखिए उत्साह ये आपका शामिल नहीं है। मानव में पार्श्विक प्रवृत्तियाँ क्यों जागृत होता है? पार्श्विक प्रवृत्तियाँ होता है, देखिए पार्श्विक प्रवृत्तियाँ कैसे जागृत होती है, तो यहाँ पर देख सकते हैं कुविचारों से ग्रस्त होकर, यहाँ कुविचारों से ग्रस्त होकर,
कितना सुंदर से हम बिछा के गेले हली।
तो यहाँ से कुविचारों के कारण मनुष्य के पास बुद्धि है, विवेक है, तर्क शक्ति है, रचना की दृष्टि से वाक है।
ना समझ में
मनुष्य के पास बुद्धि है, विवेक, तर्क शक्ति है, रचना की दृष्टि से क्या हो गया, यह सरल वाक हो जाएगा, ठीक है। गद्यांश का उपयुक्त शीर्षक हो सकता है मनुष्य का गुरु, दानवी शक्ति, विवेक शक्ति, पार्श्विक पार्श्विक प्रवृत्ति, ठीक है। तो ये हो जाएगा विवेक शक्ति, ये हो जाएगा आपका, ठीक है। चलो उसके बाद इसी तरह के दूसरा दिया पठित गद्यांश से पढ़कर प्रश्न पुस्तक उत्तर दीजिए। जागो बंसी बारे ललना, ये आपका पठित गद्यांश है। जागो मोरे प्यारे रजनी बीती भोर भय हैं, घर घर खुले किवारे। गोपी दही मथल सुनियत कंगना के झनकारे, उठो लाल जी भव भय सुर नर थारे द्वारे। ग्वाल सब करत कुहालल जय जय शब्द बच उचारे। माखन रोटी हाथ मलहिए गौनों के रखवारे, मीरा के प्रभु गिरधर शरण आया तो आया को तारे, ठीक है। तो इसमें उत्तर देना है कि माता यशोदा किसे जगाने का प्रयास कर रही है, तो यह हो गया बंसी वारे ललना। उसके बाद है कवित्री इस पद में किस समय का वर्णन कर रही है, तो भोर का। मीरा के प्रभु कौन है, तो ये हैं बंसी वारे। कंगना के झनकारे क्यों सुनाई दे रही है, रज, रजनी बीती जय शब्द उचारे गोपी दही मथत। प्रस्तुत कविता के विधि का नाम क्या है, ये देख लीजिएगा, ठीक है। ये आपके बुक से है। खंड ख, खंड ख में देखिए हिंदी व्याकरण दस नंबर का है। दो समान पदों के में पदों के मध्य लगाया जाता है, दो समान पदों जैसे रात रात, बात बात, तो क्या आता है ये डैश, तो कौन लगाएंगे ये, ठीक है। ची को लगाया जाता है, कॉमा अल्प विराम है ये, ठीक है।
चलिए उसके बाद है आपका ख ग नंबर। ये देखो, ये बताओ, ये ऐसा चीज को कहते हैं, क्या होता है, इसको कोष्टक कहते हैं। तो इस तरह क्वेश्चन दिया हुआ है आसान आसान। निम्नलिखित प्रश्न में दो का दो को, को भी प्रश्न हल करने हैं, इसमें से दो को कोई करना है, एक दो तीन को दिया हुआ है। सुख दुख में कौन सा समास होगा, तो ये द्वंद्व समास हो गया। मंडलाकार संधि विच्छेद है, मंडलाकार का संधि विच्छेद मंडल जोड़ आकार, तो कहा है मंडल जोड़ आकार हो गया। नए शब्द बनाइए, रंग से क्या बना सकते हैं, नए शब्द, नए शब्द रंग से रंगीला, ठीक है। तो इस तरह के आपका हो गया। पांचवा नंबर देखो बच्चों क्या है, संधि विच्छेद प्रश्नों में से किसी को दो करना है संधि विच्छेद। नरेंद्र का संधि विच्छेद कहता नरेंद्र, तो नर जोड़ क्या हो गया इंद्र, तो नर जोड़ इंद्र हो गया नरेंद्र। पुस्तकालय का संधि कितना आसान है, पुस्तक जो आलय, तो क्या है पुस्तक जो आलय हो गया ये दूगो। विद्यार्थी का विधा जो विधा जो अर्थी क्या हो गया, विधा जोड़ अर्थी कहाँ है, देखिए विधा जोड़ अर्थी ये हो गया। तो इस तरह संधि विच्छेद आपका आसान दिए हुए हैं। तो इस तरह के क्वेश्चन दिया। छठा नंबर दिया हुआ है मुहावरा से, मुहावरे लौकिकतियाँ में से प्रश्न में दो प्रश्न को दो मार्क्स का दिया हुआ है। अंगूठी का नग होना, अंगूठी का नग होना मतलब अनुरूप जोड़ा, मतलब कि अंगूठी का नग होना तो अंगूठी में नग होना नहीं, इसको उसी के अनुरूप होना, उसी के जोड़ा होना। जबान पे लगाम न होना, अनावश्यक रूप से अस्पष्टवादी होना, मतलब बेकार का कोई कोई चीज़ बेकार चीज़ भी बोलते रहना, जबान नहीं पर लगाम नहीं होना। टांग अड़ाना, ये सिंपल क्या, टांग अड़ाना क्या हो जाएगा, टांग अड़ाना बिना कारण लड़ना चाहे अवरोध, इसका हो जाएगा अवरोध पैदा करना, टांग लड़ाना का। उसके बाद वचन बदलो, ये भी दो नंबर के दिया हुआ है ग्रामर से। महिला शब्द का बहुवचन रूप क्या होगा, तो महिला का होगा महिलाएं। उसके बाद रसगुल्ला, रसगुल्ला का बहुवचन क्या होगा, रसगुल्ले, ये हो गया, ये सॉरी ये हो जाएगा, ये गलती है। सखी शब्द का बहुवचन क्या हो गया, सखियां। देखिए तो इस तरह के क्वेश्चन आपको दिए हुए हैं। उसके बाद खंड ग में गध और पद से देखिए आपको किताब से दिया हुआ है। दुकानदार और ड्राइवर के सामने अपू की क्या स्थिति है, वे दोनों उसको देखकर अब पहले परेशान होते हैं फिर हंसते हैं, कारण बताइए। तो ये किताब से आप पढ़ के इसका आंसर लिख दीजिए, उत्तर लिख लीजिएगा। खान पान के मामले में स्थानीयता का क्या अर्थ है, ये भी लेखिका को। तीसरा क्वेश्चन की कौन सी चेष्टा बहुत भाती है। जाली घर में रहने वाले सभी जीव एक दूसरे के मित्र बन गए थे, पर कुब्जा के साथ ऐसा संभव क्यों नहीं हुआ। पांचवा, बंसी वाले ललना मोरे प्यारे लाल जी कहते हैं, सुधा किसे जगाने का प्रयास करती है, कौन कौन सी बातें कहती है, ठीक है, इस तरह का। तो इसमें से आपको पांच का ही उत्तर देना है, सात को दिया हुआ है। वीर कुंवर सिंह के व्यक्ति को कौन सी विशेषता को अपना प्रभावित कर किया, मोर मोरनी के नाम किस आधार पर रखे गए, तो इस तरह का।
उसके बाद है खंड घ में रचनात्मक लेखक में वन गुने पाँच है, ठीक है, मतलब एक कोई लिखना है। पत्र लेखन और अनुच्छेद लेखन में कोई भी एक हल कीजिए। भाई के शादी में जाने के लिए आवश्यक हेतु अवकाश लेना है, अपने विद्यालय के पर्चा प्राचार्य जी के प्रार्थना लिखकर निवेदन करना है, सिंपल लेटर लिखना है हेडमास्टर के पास, ठीक है, तो लिख दीजिएगा बस सेवा में, है ना, इस तरह का प्रधानाचार्य महोदय, स्कूल का नाम, उसके बाद लिख लीजिएगा वहाँ से, उसके बाद जो लिख देना है कि क्या चीज़ है, और विषय में लिख देना है कि छुट्टी लेना है, ठीक है, अवकाश हेतु। तो इस तरह का परिश्रम अभ्यास की सफलता की कुंजी, संकेत भी तो परिश्रम का महत्व परिश्रम के इस पे लिखना है, परिश्रम अभ्यास सफलता की कुंजी इस पे बनाना है कि परिश्रम अभ्यास सफलता की कुंजी होती है, इस तरह संकेत करके पांच शब्दों में लिखना है, पांच वाक्यों में लिखना है, सॉरी। तो इस तरह का दिया। और खंड अंग में लिखा हुआ है वर्तनी अज्ञार्थी शब्द, अनेक शब्दों के लिए एक शब्द से चयन करें, आज्ञा का पालन करने वाला को क्या कहेंगे, आज्ञाकारी। बहुत आसान क्वेश्चन तीन नंबर का दिया हुआ है तुम्हारा।
अरे हो गयो रे
उसके बाद ख है आंख के सामने होने वाली घटना को प्रत्यक्ष कहेंगे, ठीक है, अपने परिवार के साथ कहीं जाने को सपरिवार कहेंगे, है ना। देखिए उसके बाद वाक्य पूर्ण करें, वाक्य पूर्ण करें, यक्ष के अंतिम प्रश्न का उत्तर ने दिया, वाक्य उदय शुद्ध वर्तनी के साथ पूरा है। यक्ष के अंतिम प्रश्न का उत्तर किसने दिया, युधिष्ठिर ने, तो ये सही होगा, युधिष्ठिर, ये सब गलती गलती है। पांडवों के बारह मास का क्या दिया गया था, अज्ञातवास दिया गया था, तो ये सब गलती है, ठीक है। तो ग्यारह का ये दो नंबर था, हो गया। तो इस तरह का आपने देख लिया कितने सिंपल सिंपल क्वेश्चन दिए हुए हैं, और टोटल आपके फोर्टी मार्क्स के क्वेश्चन आपके बन गए। तो जिनका अभी तक एग्जाम नहीं हुआ है वो देख सकते हैं, और जो है आगे जो भी स्टूडेंट अगले साल एग्जाम देने वाले हैं उनके लिए भी यह पेपर प्रश्न पत्र काम करेगा, तो वो भी इस प्रश्न पत्र को एक बार देख लेंगे। और आशा करता हूँ कि सारे क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर देना बच्चों। और हमारे चैनल पे बेसिकली रूप से मैथ और साइंस का सारे वीडियो डाले गए हैं, तो उस वीडियो को भी जाके आप लोग देख सकते हैं। Thank you, all the best for exam.
अंगा हो।